So guys, अगर आप एक student हो, तो आपको कितने hour की नीद, कितने घंटे की नीद लेनी चाहिए आपने, क्या 5 घंटी के नीद सफिशेंट है students के लिए, चलिए जानते हैं ये question के answer को, सबसे पहले एक report हम जानते हैं कि 2018 के अंदर ऐसा report किया गिया, कि 1 लाख people जो लोग थे, उनकी काम करने की शमता कम हो गई, कब जब उन्होंने 7 से 8 घंटों से कम नीद ली, तब उनकी functional ability कम हो गई, मतलब अगर आप कम नीद लेते हो, तो आपकी functional ability कम हो जाते हैं, इसलिए आपको maximum या फिर normally, आपको 7 to 8 hour की sleep होनी चाहिए, आपको 7 to 8 hours, घंटों की नीद आपको मिलने ही च होते हो, तो या आपकी functional ability के उपर affect कर सकता है, तो guys, अगर आपको MSD, CDT से related, biology से free में वीडियोज चाहिए, तो आप जो है, वो चैनल के page पे जाके देख सकते हो, वहाँ पे आपको वीडियोज मिल जाएंगे, link is in description, वीडियो अगर अच्छा लगा हो, तो वीडियो को like करन ना भूलिएगा